दीप दिलबर द्वारा संपादित पुस्तक है उर्दू कहाणी दे तिन पंजबी थम पहला है सादत हसन मंटो पहली कहाणी है उन्नी सो उन्नी दी इक गाल ए उन्नी सो उन्नी दी गाले पराजी जदो रोल टैक्ट दे वरुद सारे पंजब च अंदोलन हो रहा सी मैं आमरे सर दी गाल कार रहे हैं सर माइकल ओडवायर ने पारत सुरख्या कनून देया दीन गांधी जीदा दाखला पंजब च बंद कार देता सी वो इदर आ रहे सान के पलवल दे स्थान दे उन्ना ग्रिफतार करके वापस बंबाई काल देता गया जितो ताई मैं समय दाँ प्राजी जी अंग्रेज ए गलती न करदा ता जलेया मले बाग दी कटनाओ दी हकूमत दे काले ती हास्ट जाए खूनी वरके दावादा कदी न करदी की हिंदो की मुसलमान ते की सेक सार रहां दी मनाच गांधी जीदी बड़ी इज़त सी जदो अना दी ग्रिफतारी दी खबर लोहार्मोन ची ता सारा कारोबार एकदम बंध हो गया इते अम्रे सर वालयानू पता लगा ता चुटकीच मुकम्मल हडताल हो गई केंदे हन के नौ प्रेल दी शाम नू डॉक्टर साथ पाल दे डॉक्टर किचलू दे देश निकाले दे अदेश डिप्टी कमिश्टर नू मिल गय सानू ओना दी तामील कर लई त्यार नहीं से क्योंकि ओदे ख्यालानू सार अम्रे सर्च किसी पड़ कॉन वली कटना दा खत्रा नहीं से लोग रोस परगट करन लई शान्त मैटा अंगनाल जल से याद कर दे सान जिना तो हिंसा दा स्वाली बैदा नी सी हुंदा मैं अपनी अखी जिठा हाल दसना नौ प्रयालनू राम नौमी सी जलूस निकलेया पर मजा आले जी किसे ने हाकम दी मर्जी दे उल्टी कवी कदम चुकिया हुए पर पराजी सर माइकल पुठी को पड़ी दा बंदा से उन्हें डिप्टी कमेशनर दी कना सुने उन्हें बासी को डर लगा आया सी के ए लीडर महातमा गांधी देश आरे ते सामराय दर तक ता उल्टन दे पिछे पाईये ने ते जड़े जलसे ते हड़ता ला हो रिया ने उन्हा दे पिछे एही साजे काम कार रे डॉक्टर किचलू ते डॉक्टर सत्पाल दे देश निकाले दी खबर शेर विच आगवांग फैल गई लोकां दे दिल डरे होए सन हर वेले तुडकू लगा रहन दा सी कोई बहुत वह डिकट नावा पर्नवाली है पर्पराजी जोश बहुत जयादा सी कारोवार बन सान शैर कब्रिस्तान बढ़ियां सी पर इस कब्रिस्तान दी खामोशी विच्वीक शोर शेरबा सी जो तो डॉक्टर किचलू ते डॉक्टर सत्पाल दी ग्रिफतारी दी कबर आई ता हजारां दी गिनती इट लोग इकठे हो गए ता जो राल के डिप्टी कमिश्टर दी कोल जाकी अपने प्यारे लीडरां दे देश निकाले दा हुकम कैंसल करोण बेंती करण पर पर आजी उजमाना बेंतीयां सुननन दा नहीं सी सर माइकल फराउन वर गया वड़ा हाकम सी उन्हें बेंती सुननना इक पासे रहे हैं लोग का दे एस इकठ नूई गयर कनूनी के अधित दा अमरे सर ओ अमरे सर जो कदी अजादी दे अंदोलन दा सब तो वड़ा के अंदर सी जीदी चाती ते जले अमड़ा बाग वरगा गौरुशाली जखम सी अज किस हालत वेच्चे पर चड़ो इस किसे नूई देलनू बड़ा दुख होंद है लोग आख दे हनके इस पवित्तर शैर चाज़तो 500 साल पहला जो कुछ होया वोदे जिम्मेवार वी अंग्रेज सा होएगा पराजी पर साच पुछो तो लहू जड़ा उत्ते डुलिया वेच साड़े अपने हाथ रंगे नजराओ दे हन हैर डेप्टी कमेश्टर दा बंगला सिवल लाइन सी हर वड़ा अफसर थी हर वड़ा टोड़ी शैर दे उस हिससे ची रंदा सी तुसी अम्रिसर वेख्या तो तो अनु पता हुएगा के शैर थी सिवल लाइन नू मिला उन वळा इककों पोड़े जिस तो बंदा ठंडी सड़कते पुझदे जिते हाकमाने अपने लिए तर्थी उते स्वर्ग बनाया हुया सी पीर जदों हाल दर्वाजे दे कोल पुझी ता पता लगा के पोड़ोते कोड सुआरा ना पैर है पीर ज़रा भी न रुखी ते अग्गे अग्गे वद्धी गई प्राजी मैं उस चशामल सी किना जोश सी ये मैं दास नहीं सकरा पर सब नहत्थे साल किसे कोल सदारन जेई सोटी भी नहीं सी असल चवोता सिर्फ एस गर्जनाल निकले सी पी ये कठ दे रूप चा अपनी अवाज शेर दे हाकम तक पुझाओं ते उन्हों बेंती करन के डॉक्टर किछलू ते डॉक्टर सत्पाल नू बिना किसे शर्थ तो रहा कर देवे पीड पोडवल बद्धी रही लोक निड़े पुझे ता गोर्याने फायर शुरू कर देते एस नाल पा जड़ पैंगी ओ गिन्तीच सिर्फ वी पची सी ते पीड विच लोक सैंकड़ेयां दी गिन्तीच सी पर पराजी गोली दी दैशत बाथ हुन दिये अजई हफडा जखमी हुए ते कुछ पाजड विच मिद्धे गई सजे हत गंदा नाड़ा सी तका वज्जा ता मैं उस्च डिग पया कोडियां चलनियां बंद हो गियां ता मैं उठके वेख्या पीड खेंड चुकी सी जखमी सडकते पैसान ते पुलोते खड़े गोरी हास रहसान पराजी मैनू पक्का याद नहीं कि उस वेले मेरी मांसी खालत के हो जी सी मेरा ख्याले भी मेरी सुर्त पूरी कायम नहीं सी गंदे नाले चे डिगण वेले ता मैनू उक्का होश नहीं सी ते जो दो बार निकले आता जो कटना वाप्री सी उधे नक्ष होली होली मेरी दिमाग चुबरने शुरू होए दूरों रॉले दी अवाज आ रहे सी जो मैं बहुत सारे लोग गुसे चीट चे हड़ा पारे हूं मैं गंदा नाड़ा पार करके पीर दे तकी ये तो हुंदा होया हाल दर्वाजे दे कोल पुझा ता देख्या के जोस्ट परे हूए ती चाली गबरू वट्टे चुक चुक के दर्वाजे दे क्लॉक ते मार रहे हैं उदा शीशा तुटके सडकते डिक पया ता एक मुंडे ने बाकिया नो आखिया चलो मलका दा बुत तोड़िये दुझे ने क्या नई यार कुत वाली नो अगला ये ती जे ने क्या ते सारे बैंकान उई ते चौते ने उना नो रोकिया रुको इस नाल की लाब हुएगा चड़ो पूलते चलके उना नो मारिये मैं उनू पचान लिया ए थेला कंजर सी ना मुहमद तो फैल सी पर थेला कंजर दे नानाल मशूर सी इस लई के उएक वेसवा दी कुखों जमया सी बड़ा वारा गर्द सी निकी उम्रे उनू जुए ते शराप पीन दी पैड़ी बहुत दुखी सन। शेर चु मिशूर सी के उना ना इक तरा नाल उनू करूं कड़े होया है। फेर वियो किसे ना किसे बहने अपनिया लोडा वास्तियों ना कोडूं कुछ ना कुछ मारी लंदा सी। उन जो बड़ा बंठन के रंदा सी। चंगा खान दा चंगा पीन दा सी। बड़ा नफासत पसंद सी। बहुत मुखालिया सुभा सी होदा मिरासियां ते पंडां दे कटिया पंड तो बहुत दूर रंदा सी। उच्चा लमा का दे तगड़े हड़ां पैरां दा जवान सी। जोश चाय मुंडिया ने उदी गाल ना सुनी ते मलका दे बुत व असी सारे राल के उना दी तौन मरोड सक दियां। चलो। दसन चले आया क्या गोडियां तो डरन वाड़ा नहीं। फिर उन्हें अपने साथियां नू संबोधन करके क्या तो उसी डर दे हो ता वापस जा सकते हो। दूर दो कोड सो आर गोरी खडे सन। थेला नारे मारदा होया जंगले दे कोल कुछ जाता फायर होया। मैं समझया क्यों डिग पया है पर वेखिया क्यों उसे तरह जियूंदा जागदा गेवाद रहा है। उदे बाकी साथी डर दे मारे पाच बैसन मुर के उने पिछे वेखिया क्या पर जो ना आओ। उदे मुंग मेरे वाल सी के खोर फायर होया। मुर के उने गोर्यां बल तक्या ते पिठो ते हाथ फेरया। पर आजी नजर ता मैंनू कुछ नहीं ओना चाईदा सी पर मैं वेखिया। कि उदे चिट्टी बोसकी दी कमीज ते लाल-लाल दाग साथ। उगोर ते जीना लगे वादिया। जिमें जखमी शेर इकोर फायर होया। लड़ खडाया। पर एकदम कदम पक्के करके कोड सुआर गोरे ते चप्टया ते आखदे वोर्च पता नहीं की होया। कोडे दी पिठ खाली सी, गोरा पुझे सी ते थलाओ दे उद्दे। दुजा गोरा जड़ा निड़े सी पहला बुखलाया फिर उन्हें डरे होय कोडे नू रोकिया ते तड़ा तड़ फायर शुरू कर देते। इस तो मगरों जो कुछ होया मैनू पता नहीं। मैं अथे फ्वारे दे कोडी ब्योशों के डिग गया। प्राजी जोद मैनू होश आई ता मैं अपने कार्च सी, कुछ जान पछान वड़े बंदे मैनू उथो चुकले आई सान। उन्हा कोड़ पता लगा के पोड़ ते गोड़ियां खाके पीड़ पड़ कुठी सी, जीदा नतीजा होया के मलका दी बुतनू तोड़न दा यतन कीता गया। टाउन हाल ते ते न बैंकान वाग लगी। ते पांज अंग्रेज मारे गे बड़ी लोट मार होई। अंग्रेज अफसरानू लोट मार दा इनना विचार ने सी, पांज जांचे अंग्रेज मारे गे सान। उन्हा दा बदला लैनली जल्यां वले बाग दी खूनी कटना वापरी। डिप्टी कमेशनर बहादर ने शेयर दा कंट्रोल जनरल डायर दे हो अले कार देता। जनरल डायर साब ने बारां पराल उन्नी सा उन्नी नू फोजिया नाल शेयर दे वकवक बजारांच मार्च कीता ते दरजना बेकसूर बंदे ग्रिफतार कीते। तेरां तरीक नू जल अमले बागच जलसा होया। कोई पच्चीक हजार लोकां दा कट सी शाम बेले जनरल डायर हत्यार बंद गोरियां दे नालोगते पुझाते नहत्ते लोकां दे गोडियां दा मी वसोना शुरू कर देता। ओस वेले ता किसे नू जानी नुकसान दा ठीक अनुमान नहीं सी पर मगरों जदों पड़ताल होई ता पता लगा कि एकाजार बंदे मारे गए हन। ते तिन हजार जख मी पर मैं थेले दी गाल कार रहा सी प्राजी। अक्खी वेखी तो अनुम दास चुकां बे एब जात तां रब दिये। मर्न वारे च चाहे सारे एब सन। एक पेशाव और वेश्वाद ये कुखों जम्मिया सी पर है बड़ा बंका सी। मैं हुन विश्वास नाल कै सकतां कि उस लांती गोरे दी पहली गोडी भी उनुम बज़ी सी। अवाज सुनके उन्हे जदों पेच्छे मुड़के अपने साथियां मल वेख्या सी ते उन्हानु होसला ग किती गई तो ओधे दों ही हाथ गोरे दी गर्दन चेनी बुरी तरां खुबे होय सान कि अलग नहीं सान होंदे गोरा मर चुका सी। दुझे दिन जदों थेले दी लाश दफ नौन ले ओधे कारवाणयां दी हवाले किती गई तो ओधा स्रीर गोडियां नाल चाननी होया प किती सी। तो फैल एक वेस्वाता मुंडा सी। इनकलाब दी उस लड़ाईच उन्नु जो पेली गोडी वज़ी सी। दस्वी सी जब पंजामी इस बारे किसेने भी खोजनी किती शायद देस लई कि समाज चो स्विचारे दा कोई रुतबा नहीं सी। दियो जिनु मार्शल लॉक एंदी हन शेर दी हर गड़ी गड़ी चाफरे फिरदा सी। बड़ी हफ़डा दफडी दी हालत विच उस गरीब नु छेती छेती दफना देता गया। बस पराजी थेला मर गया थेला दफना देता गया। ते एक है कि मेरा सैयातरी पहली बारी कुछ केंदा केंदा रुक्याते चुप हो गया। गड़ी पर जी जा रही सी। पटड़ियां दी खड़ खड़ ने कहना शुरू कर देता थेला मर गया थेला दफना देता गया। कि मैं तो उन्हों बेंटी कर चुकाँ के थेले दियां दो पैना सन। शम्शात ते अलमास। प्राजी दुआ पैना दे खुसंदा जिकर किसे खुशामदी ने फौजी अफसरां कुल कर देता। फसाब चिक में की ना सी उस चुडेल दा मिस मिस शुरूडा मारी गई सी। सला बने पि उन्हों सद्या जावे ते जी परके बदला ले आ जाए। तुसी समझ गया ना प्राजी। मैं क्या हाँ जी। मेरे हमसफर ने एक ठंडा सा परेया अजय नाजुक माम लेया अज। वे स्वामा ते कंजरियां भी अपनियां मामा पैणा हुं दिया हाँ। पर प्राजी मेरा ख्याल है कि ए देश अपने मान सन मान नू को चान दा ही ने। जदो थानेदार नू परों हुकम मिलेया तो चाट त्यार हो गया। उस साप शमशात ते अलमास ते मकान ते जाके क्या के साब लोका ने याद कीता है। उत अड़ा मुझरा सुनना चौन दी हन प्रादी कबर दी मिट्टी भी अजे खुशकनी सी हुई। रबनू प्यारा होयां उस विचारे नू सिर्फ दो दिन होय सान के हाजरी दा हुकम मिलेया कि आओ आके साड़ी सामने नच्चो। दुखी करन दा इस तो वद के दुखदाई तरीका की हो सक रहा है। वो एक वेस्वा दी कुखों सी पर वेस्वा मान सी। ते शमशा ते अलमास हो दियां ती आँ सान। ते ठेले दियां पहना सान। वेस्वा मगरों सान। ते ले दी लाश होय के बिहोश होगी आँ सान। मैं पुछियाओ गईया, मेरी हमसफर ने ओदा जवाब कुछ रुख के बड़ी दुख नाल देता, हाँजी, हाँजी गईया, बड़ियां बन ठाण के अपने बुलान वालियां कोड़ गईया, केंदी हन के वावाव मैफिल जम्मी, दोहां बैनाने अपने जोर विखाए, र उटखलोता, ते बार पज़ दे होई रुखान वेखन लगा, पईये दे पटडियां दी खड़ खड़ दी ताल होते, उधे छेकर ले दो शबद नचन लगे, खतम होई, खतम होई, मैंनू पुछिया, फिर की होया, पज़ दे होई रुखान ते खंबयां तो नजर हटा के उने बड़े मजबूत लेजेच किया, वो अपने चमकदार कपड़े पाड़ के, अलफ नंगियां हो गईयां, दिक्यां लगेयां, लो वेख लो, असी थेले दियां पैना हां, उस शहीदियां जेदे सोने सरे नो तुसी अपनियां गुडियां नाल, इसले चाननी कार देत कि उस्ट देश नाल प्यार करन वाली रूसी, असी उदियां खूब सूरत पैना हां, आओ अपनियां काम वासना दे, गरम गरम लोहे नल सड़ा, खशबुआ नल मैं कदा सरीर दागी करो, पर अजया करन तो पहलां सानू एक वारी, अपने मुधे थुक लाड़ देओ, इल मैं कुछ ना किया, गड़ी होली होके स्टेशन ते रुकी, तो उन्हें कुली बुला के अपना समान चुक वाया, जदो जान लगा ता मैं उन्हों किया, तुसी जो वार्ता सुनाई है, उदान तो तो अपना कड़ेया होया जापदै, एकदम चौंक के उन्हें मेरे वल तक किया, इतुसी के मैं जाने, मैं किया तो डिलेजे जी अकै दुख से, मेरे हमसफर ने अपने हलक दी तलकी थुक देनाल निगल दिया होया किया, हांजी उन्हें हराम उन्हें गाल कड़दा कड़दा रुग गया, उन्हें अपने शिहीद प्रादे नान वट्टा ला दता, यह क्या क्यों प्लैटफॉर्म ते उतर गया, तनवाल